क्या आपके पास इस तरह पुराना voter card है? तो इस तरह पुराना voter card को बदल कर इस तरह नया voter card कैसे मिलेगा, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। और उसके साथ ये भी देखेंगे कि voter card में फोटो कैसे चेंज करें और वोटर आईडी के साथ मोबाइल नंबर कैसे लिंक करें। सिर्फ यही नहीं, अगर आपके voter card में कुछ मिस्टेक है तो इस मेथड को फॉलो करके आप करेक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मोबाइल या कंप्यूटर पर एक ब्राउजर को ओपन करके सर्च करना है voters dot E C I dot G O V dot in. फिर आपके सामने इस तरह के वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इनमें से जो फॉर्म नंबर एट लिखा है उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद मोबाइल नंबर और पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करना है। अगर आप पहली बार इस वेबसाइट को विजिट कर रहे हो और साइन अप नहीं किया है तो साइन अप ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कीजिए। फिर मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड को फिल करने के बाद कंटिन्यू करना है। उसके बाद पासवर्ड सेट करके सबमिट कर देना है। फिर लॉगिन पेज में वापस आने के बाद मोबाइल नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड को फिल करने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पर सिंपली क्लिक करना है। फिर उस मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आ जाएगी और उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करने के बाद वेरीफाई एंड लॉगिन पर सिंपली क्लिक करेंगे और थोड़ी देर वेट करने के बाद होम पेज ओपन हो जाएगी। आप फिर से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और फॉर्म नंबर एट पर सिंपली क्लिक करना है और थोड़ी देर वेट करने के बाद इस तरह दो ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर पहला ऑप्शन में लिखा है सेल्फ और सेकंड ऑप्शन में लिखा अदर इलेक्टर। अगर आप अपने voter card को चेंज या करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको सेल्फ पर क्लिक करना होगा और दूसरों का voter card correction करने के लिए सेकंड ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद वोटर आईडी का नंबर लिखने के बाद सबमिट कर देना है। उसके बाद नीचे चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर पहला ऑप्शन है शिफ्टिंग रेसिडेंस, सेकंड ऑप्शन में लिखा है correction of entries in existing electoral roll. अगर आप करेक्शन करना चाहते हैं तो आप सेकंड ऑप्शन को चूज कीजिए। और अगर आप वोटर आईडी को कोई भी करेक्शन ना करके सिर्फ रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं तो थर्ड ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। मैं कुछ करेक्शन करना चाहता हूँ इसलिए सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद ओके करते ही थोड़ी देर लोडिंग होगा, फिर इस तरह आ जाएगा। तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने के बाद आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप क्या करेक्शन करना चाहते हैं, नाम, gender, date of birth, relation type, relatives name, address, mobile number, photo. मैं सिर्फ फोटो और मोबाइल नंबर चेंज करना चाहता हूँ इसलिए दोनों को टिक कर दिया है। मैं मोबाइल नंबर ऐड करना चाहता हूँ इसलिए मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा और उसके बाद ओटीपी लिखने के बाद वेरीफाइड पर क्लिक करेंगे, फिर मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। आप फोटो ऐड करने के लिए चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर मोबाइल की गैलरी में दो एम बी के अंदर एक फोटो को सिलेक्ट करना होगा। फिर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ओके करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा और यहाँ पर आपने शहर या गांव का नाम लिखने के बाद नेक्स्ट करेंगे।
फिर इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करने के बाद सेव करेंगे। उसके बाद आपने क्या क्या फिल किया सब कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो एक बार चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कि कुछ मिस्टेक है तो कीप एडिटिंग पर क्लिक करके करेक्शन कर सकते हैं। और अगर सब कुछ सही है तो सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करके इस फॉर्म को सबमिट कीजिए। फिर यस करने के बाद डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करके एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड कीजिए, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेकर इस रेफरेंस नंबर को सेव करके रखिए। फिर दो चार दिन बाद एप्लीकेशन को ट्रैक करके आप देख सकते हैं कि आपके नया वोटर कार्ड इशू हुआ कि नहीं। तो इसके लिए होम पेज में आने के बाद ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करेंगे और उस रेफरेंस नंबर और स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा कि इशू हुआ कि नहीं। देख लीजिए यहाँ पर लिखा है करंट स्टेटस सबमिटेड। तो इस तरह आप अपने मोबाइल से वोटर कार्ड को करेक्शन या रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और इस तरह यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए GRN_OFFICIAL यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.